नमस्कार, स्वागत है आपका VK news में। मदरसों की काली सच्चाई आज पूरे देश के सामने है। कभी खबरें आती है कि मदरसे में आतंकी तैयार किए जा रहे हैं, तो कभी मदरसों से अश्लील तस्वीरें सामने आती है जहां मौलवी अपने छात्रों को छेड़ रहा होता है। मदरसे की शिक्षा पर पहले भी सवाल उठते रहे हैं कि आखिर ऐसा क्या पढ़ाया जाता है मदरसों में जो स्कूली शिक्षा से अलग है। हाल ही में कश्मीर के एक मदरसे से आतंक के सपोले निकले जिन्होंने पुलवामा को अंजाम दिया था। मदरसों में फैल रहे इस जहर को रोकने के लिए असम सरकार ने कड़ा रुख अपनाया। धार्मिक शिक्षा पर सरकार ने रोक लगा दी। असम सरकार के इस फैसले के बाद देश भर में मांग उठने लगी कि मदरसों को पूरी तरह से बैन किया जाए। मदरसे के इस मुद्दे ने मध्य प्रदेश उपचुनाव में भी एंट्री ली। हिंदुवादी नेता उषा ठाकुर ने बड़ा बयान दिया। इस बयान के बाद कट्टरपंथी नेताओं के होश उड़ गए। एक बयान से उनके कान खड़े हो गए। एक बयान ने उनके पेट में ऐसी मरोड़ पैदा कर दी कि हाकिम के पास भी उपचार ना हो। उषा ठाकुर ने कहा, मदरसों में जिस तरह की शिक्षा दी जाती है उस हिसाब से लगता है कि यहाँ से आतंकवादी ही बाहर निकलते हैं, तो क्यों ना देश विरोधी गतिविधियों जो मदरसों में की जा रही है उन्हें बंद किया जाए और जनता के खून पसीने की गाढ़ी कमाई का इस्तेमाल विकास के कामों में किया जाए। इस बयान के बाद से ही कट्टरपंथियों के सर में दर्द होने लगा। जमात उलेमा ने उषा ठाकुर के खिलाफ एफआईआर दर्ज करने की मांग की है। जमात उलेमा को इस बयान पर ऐतराज है, लेकिन जमात उलेमा कश्मीर के मुद्दे पर चुप हो जाता है। आज तक से बातचीत में उन्होंने उषा ठाकुर को बर्खास्त करने की मांग की। हाजी हुरून, कभी उन उलेमा और मौलवी पर भी बोलिए जिनकी वीडियो वायरल होती है और आपकी पूरी कौम बदनाम हो जाती है। हाजी हुरून कहते हैं कि उषा ठाकुर का बयान अफसोसजनक है, आतंकवाद का कोई मजहब नहीं होता। चलिए एक बार के लिए आपकी बात मान भी ली, लेकिन जो फ्रांस में हुआ उस पर क्या कहेंगे आप? एक कार्टून पर सर कलम करना तो कोई भी मजहब नहीं सिखाता। ये सब मदरसों में दी गई ट्रेनिंग नहीं है तो और क्या है? जब एक आतंकी मदरसे से निकलता है तो मंदिर थोड़े ही बैन करेंगे। शिक्षा के नाम पर मदरसे में जो ढोंग फैलाया जा रहा है उस पर क्यों नहीं बोलते? हाजी हुरून एफआईआर की मांग करते हैं। अगर आपको गलत लगा तो जाकर खुद एफआईआर दर्ज करवाइए। किसी और के कंधे पर बंदूक रखकर कब तक जंग लड़ेंगे? हम मदरसों के खिलाफ नहीं हैं और ना ही उसकी शिक्षा के खिलाफ। हमारा देश धर्मनिरपेक्ष देश है, यहाँ धर्म और संस्कृति को बढ़ाने की छूट है। लेकिन आधुनिक युग में जो शिक्षा मदरसों में दी जा रही है वो किसी भी प्रोफेशनल कोर्स में फिट नहीं बैठती। आप अगर आंकड़ों की बात करें तो मदरसे से निकला एक छात्र सिर्फ कुएं का मेढक बनकर ही रह जाता है। शायद हाजी हुरून के बच्चे भी किसी स्कूल में पढ़ रहे हों, मदरसे में नहीं। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो कृपया पेज को लाइक कीजिए। अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि कोई भी नोटिफिकेशन मिस ना हो।